आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि कैसे आप सपोर्ट और रेजिस्टेंस ड्रॉ कर सकते हो बहुत ही ज़्यादा एक्यूरेसी से, और आपको बिल्कुल आसानी से मैं इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ। बहुत ही सिंपलिस्टिक तरीका जो आपको बहुत कॉम्प्लिकेटेड तरीके से बताया जाता है कि भाई सपोर्ट और रेजिस्टेंस ड्रॉ करने के लिए भाई इतना इतना ऐसा देखना पड़ेगा, वो करना पड़ेगा। बिल्कुल सिंपल फॉर्म में आपको समझ में आ जाएगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं और मैं आपको पूरा एग्जांपल देके बताऊंगा। स्टॉक्स में भी आप इसको काम में ले सकते हो, इंडेक्स में भी काम में ले सकते हो। जहां आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस बनाना है भाई स्टॉक्स और इंडेक्स में, शेयर मार्केट में, वहां आपके लिए बिल्कुल आसानी हो जाएगी। चलो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे क्या रहता है, देखो सपोर्ट और रेजिस्टेंस। सबसे पहली बात आ जाती है भाई सपोर्ट और रेजिस्टेंस हम ड्रॉ ही क्यों करते हैं, हमारा क्या काम है सपोर्ट और रेजिस्टेंस से। तो भाई सपोर्ट हम ड्रॉ करते हैं भाई, जैसे भाई सपोर्ट बना लेंगे तो यहाँ अगर मान लो स्टॉक आया और यहाँ पे अगर कुछ प्राइस एक्शन दिखाया या कुछ हुआ तो फिर वहाँ बाय करते हैं। तो यहाँ पे एक तो बाय करने के काम पे, दूसरा हमारे क्या काम में आ जाता है भाई, आया यहाँ पे सपोर्ट है, सपोर्ट को तोड़ा और यहाँ से नीचे गया तो फिर भाई यहाँ से हम सेल कर सकते हैं, ये काम में आ गया। तीसरा क्या काम में आ गया भाई, यहाँ से भाई स्टॉक ये रेजिस्टेंस से ऐसा गया था, ऐसा गिर रहा था, तो भाई प्रॉफिट बुक कहाँ करें, सपोर्ट पे ही बुक करेंगे, तो प्रॉफिट बुकिंग के लिए भी एक अच्छा लेवल हो सकता है। तो सपोर्ट और रेजिस्टेंस आपके क्या काम आ सकते हैं भाई, खरीदने बेचने में और प्रॉफिट बुकिंग में। इसके अलावा मेरे हिसाब से और कोई काम में आप क्या ही लोगे भाई, स्टॉक मार्केट में तीन ही काम होते हैं, तो तीनों कामों के लिए बहुत हेल्पफुल रह सकते हैं। तो पहली बात तो सपोर्ट क्या होता है और रेजिस्टेंस क्या होता है, बहुत नए लोग होंगे उनको ये भी नहीं पता होगा। एस मतलब सपोर्ट मैं यहाँ बात कर रहा हूँ। तो सपोर्ट क्या होता है, अगर मान लो मार्केट चल रहा है, देखो ऐसे गया मार्केट, हमेशा आपको दिखता होगा ऐसा गया, फिर कहीं यहाँ ऊपर चला गया, फिर यहाँ नीचे आया, फिर ऐसा गया, फिर ऐसा गया, तो इस तरीके से मार्केट दिखता है आपको। फिर मान लो ऐसा गया और ये गया, फिर ऐसा आया, फिर इस तरीके से मार्केट दिखता है। तो मार्केट जब ये यहाँ पे देखो, ये ये यहाँ पे एक एरिया बनाया, देखो लगभग ये सिमिलर वाला एरिया, तो यहाँ पे मार्केट ऊपर गया ना एक बार तोड़ने के बाद, तो यहाँ आके उसने रेस्ट लिया है ऊपर जाने से पहले। तो इस एरिया को बहुत सारे लोग सपोर्ट बोलते हैं। एग्जैक्टली आप कैसे आइडेंटिफाई करोगे कौन सा सपोर्ट है और कौन सा इतना आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। अब जैसे यहाँ पे भी मार्केट आया है, यहाँ पे एक बार रुका तो ये भी आपके लिए एक सपोर्ट हो गया। यहाँ से भाई नीचे गिर रहा था मार्केट, तो यहाँ पे जाके सपोर्ट लिया, तो ये भी आपके लिए एक इंपॉर्टेंट एरिया हो गया। देखो अगली बार दोबारा जब मार्केट आया तो यहाँ से रेजिस्टेंस भी फेस किया। तो ऐसे आप आइडेंटिफाई करते हो सपोर्ट और रेजिस्टेंस को। मैं एग्जैक्ट तरीका बताऊंगा। तो सपोर्ट और रेजिस्टेंस क्या होता है भाई, जहां मार्केट जाके हॉल्ट ले रहा है वो सपोर्ट और रेजिस्टेंस जैसे वर्क करते हैं। अब आ जाता है कि भाई आप ड्रॉ कैसे करोगे भाई सपोर्ट और रेजिस्टेंस को। चलो ये तो आपको समझ में आ गया कि भाई मार्केट रुक रहा है रेजिस्टेंस, मार्केट ऊपर से आ रहा है, यहाँ पे रुका तो ये आ गया सपोर्ट। अब एक घंटे के टाइम फ्रेम से हम चालू करेंगे, ठीक है। मैं सारा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको दूंगा। जैसे ये यहाँ पे हमने मान लो चार्ट लगा लिया कोई और स्टॉक का, कोई भी रैंडम स्टॉक हम लगा लिया। जैसे हमने लगा लिया भाई कि गेल कंपनी है, बढ़िया सरकारी कंपनी है, ठीक है। इसमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस का है, वन डे का चार्ट लगा लिया। अब लास्ट डे की कैंडल आपको कहाँ दिख रही है भाई, ये लास्ट डे की कैंडल है वन डे की। अब आपको ढूंढना क्या है सपोर्ट रेजिस्टेंस के लिए, आपको एक ही चीज़ ढूंढनी है कि आज की जो कैंडल है ना, इससे पहले मार्केट ऐसी कौन सी जगह थी जहां से यू टर्न लिया था। यू टर्न जहां लेता वहीं सपोर्ट बनता है, रेजिस्टेंस बनता है, नीचे से यू टर्न, ऊपर से यू टर्न, बस ये दो चीज़ें ढूंढनी है। अब गेल का स्टॉक ले लिया हमने, आ, तो ये रहा आज का कैंडल। तो इससे पहले यू टर्न कहाँ लिया था, तो आपको कौन सी जगह दिख रही है भाई, यहाँ पे एक बहुत प्यारी सी जगह आपको दिख गई होगी कि भाई ये इस जगह से यू टर्न लिया था। मार्केट देखो ऊपर गया है और फिर यहाँ से देखो नीचे आना चालू हो गया, तो ये एक यू टर्न वाली जगह हो गई। तो ये कौन सी जगह हो गई भाई, एक जगह ये हो गई। चलो दोबारा देख लेते हैं। अब इससे नीचे ऐसी कौन सी जगह है जहां से मार्केट ने यू टर्न लिया है, तो हम आते हैं देखते हैं, तो भाई एक जगह मेरे को नजर आ रही है, मार्केट गया भाई यहाँ से गिर रहा था फिर यहाँ से उठा, तो ये जगह, तो ये जगह हमने मार्क कर ली। तो ये दो इंपॉर्टेंट जगह अब अपने को वन डे टाइम फ्रेम पे मिल गई जहां से मार्केट ने यू टर्न लिया था जस्ट पहले, नियरेस्ट, नियर फ्यूचर में कहां से लिया था। लेने में तो मार्केट ने भाई यहां से भी लिया था, वहां से भी लिया था, पर उनसे हमारा कोई लेना देना नहीं है भाई। जो नियरेस्ट, जो भाई हमारे को trading में काम में आएंगे वही तो हमारे लिए काम के हैं। तो आपको क्या ढूंढना भाई, वन डे टाइम फ्रेम पे चले जाओ, लास्ट यू टर्न कहाँ लिया था वहां आपने मार्क कर लिया ऊपर की तरफ, लास्ट यू टर्न कहाँ लिया था नीचे की तरफ, वो मार्क कर लिया। अब बहुत सारे लोगों को ये भी डाउट आएगा कि सर सपोर्ट और रेजिस्टेंस तो एक जोन होते हैं, ऐसा कुछ लोग बनाते हैं सर, ये डब्बा कुछ लोग बना देते हैं लाइन। अब आपने लाइन बना दी तो मेरे को जोन चाहिए सर, है ना, मेरे को बिल्कुल भी रिस्क नहीं चाहिए। तो देखो जोन और इसके अंदर कोई खासा अंतर आपको नहीं मिलेगा, सेम ही चीज़ है। आपको भाई एक और लाइन बनानी होगी, कहाँ पे, ये तो हो गई बॉडी पे, आपको हमेशा लाइन बनानी है बॉडी जहां से यू टर्न लिया है। आप अगर विक को इंक्लूड कर लेते हो तो यहाँ पे अगर आप मान लो विक को भी इंक्लूड कर लेते हो तो इस एरिया में विक्स को इंक्लूड करते हो तो भाई ये लो बन गया आपके लिए जोन, ये लो बन गया आपके लिए जोन, ये विक को इंक्लूड कर दिया तो ये बन गया भाई जोन। बस, तो ये क्या चीज हो गई भाई, ये हो गया। अब यहाँ पे मार्केट, तो ये क्या हो गया भाई, रेजिस्टेंस। अब मार्केट नीचे आएगा तो भाई गेल अगर गिर रहा है तो कहाँ तक गिर सकता है, सपोर्ट यहाँ तक। अब आप एक्सपेक्ट करोगे कि भाई इस लेवल तक गिर सकता है, इससे पहले आपको कोई होप नहीं दिख रही है भाई रुकने की। तो इस तरीके से आपको देखना पड़ता है नियरेस्ट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लिए। ये तो हो गया भाई डे टाइम फ्रेम की बात। अब चलो भाई डे टाइम फ्रेम तो सर भाई आ, मेरे को इन्वेस्टिंग नहीं करनी, पंद्रह मिनट में बताओ इसी, इसी के अंदर। अब पंद्रह मिनट में आप देखने जाओगे तो वो तो हो गए भाई डे के पंद्रह मिनट का चार्ट आपने लगाया।
अब ये है तो इससे ऊपर वापस वही सेम प्रोसेस, दिमाग ज़्यादा लगाना ही नहीं है कि भाई यू टर्न कहाँ से लिया था, मेजर यू टर्न। आपको दिख रहा होगा कि भाई यहाँ से ऊपर गए तो भाई देखो एक तो यहाँ से थोड़ा सा यू टर्न लिया था, तो ये एक जगह आपके लिए भाई इंपॉर्टेंट हो गई कि भाई ये जगह इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपने लाइन खींच ली, चलो लाइन खींच देता हूँ मैं यहाँ से, ये रहा, ठीक है। दूसरा कहाँ हो गया भाई यू टर्न, इससे पहले कहाँ लाता, देखो थोड़ा सिग्निफिकेंट देखा करो, ऐसा मत देख लेना भाई कि यहाँ बराबर बराबर कैंडल बन रही है, इसी को आपने सपोर्ट रेजिस्टेंस बना लिया, ठीक है। थोड़ा सिग्निफिकेंट दिखना चाहिए। यहाँ से नीचे आया, अब इसको आप कंसिडर नहीं करोगे भाई सिमिलर लाइफ टाइप पे कैंडल चल रही है। इससे पहले आपको यू टर्न दिख जाएगा, देखो यहाँ पे कि यहाँ पे दिख रहा है। तो अब पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे आपको क्या दो लेवल नजर आ रहे हैं, ये लेवल और वो लेवल। वहाँ पे अगर आप विक बनाने चाहोगे तो भाई विक है नहीं, तो भाई वहाँ पे ज़्यादा बड़ा जोन नहीं है आपके पास, बिल्कुल छोटा सा जोन है, ये रहा पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम पे। इधर आओगे तो थोड़ा बड़ा जोन आपको मिल जाएगा, ये जोन। तो अब आप क्या कर सकते हो भाई इस सपोर्ट और रेजिस्टेंस से, अब जैसे ही भाई अगले दिन गेल खुला, मान लो यहाँ पे ऊपर गया, यहाँ रेजिस्टेंस लिया और यहाँ पे कुछ प्राइस एक्शन बनाया, आर एस आई डाइवर्जेंस बनाया, इस तरीके का स्ट्रक्चर बनाया और यहाँ से क्रॉस किया, तो आप सेल कर दोगे। आपको पता है कि भाई अभी यहाँ से वीक हो गया है, यहाँ से रेजिस्टेंस ले रहा है। यहाँ पे सपोर्ट पे आया, मान लो मार्केट खुला, यहाँ कहीं भी यहाँ सपोर्ट पे आता हुआ दिखा, इस एरिया में आता हुआ दिखा आपको, यहाँ आया इस तरीके का ऊपर गया, फिर ऐसे थोड़ा हल्का नीचे आया, फिर ऊपर ब्रेक किया इसको, ठीक है, ये डब्लू टाइप का पैटर्न बना दिया ये मान लो। तो यहाँ पे आप एंट्री ले लोगे और यहाँ पे सपोर्ट के नीचे आप रखोगे क्या, स्टॉप लॉस। और आप टारगेट क्या रखते हो उसमें, टारगेट रखते हो ऑलमोस्ट डबल, जितना ये है ना भाई इसका डबल आप टारगेट रखते हो, ठीक है। इस तरीके से आप काम में लेते हो। चलो भाई ये तो हो गई गेल की बात, और मैं कुछ एग्जाम्पल बना के दिखा देता हूँ आपको ताकि आपको समझ में आ जाए कि एग्जैक्ट कैसे लेवल आप बनाओगे ना और कितने यूजफुल हो सकते हैं। अभी मैं इंडेक्स में मैं trading करता हूँ तो वो मैं बना के भी दिखा दूंगा। अभी आ जाओ, देखिए I R F C, I R F C तो देखो एक साइड में भाग रहा है, इसमें कोई फ़ायदा नहीं है। H D F C bank है, ठीक है, H D F C bank बहुत सारे लोग सोच रहे हैं भाई है ना कि यार इसमें एंट्री बना लूँ, तो डे टाइम फ्रेम पे सबसे बढ़िया जगह कहाँ से होगी ना एंट्री की, ये लो भैया डे टाइम फ्रेम हमने लगा लिया, H D F C bank हमने लगा लिया। अभी H D F C bank के बहुत ख़राब रिजल्ट आए थे तो आपको पता है कैसा गिरा था। अब यहाँ पे ये कैंडल, अब इसके पीछे चले चलो भाई, क्या करना है भाई, क्या ढूंढना है अपने को, यू टर्न ढूंढना है। तो यू टर्न कहाँ गया, इसके पीछे गए तो अरे ये रहा भाई है ना, यहाँ से ऊपर गया और फिर यहाँ से नीचे आया, तो ये एरिया यू टर्न का आपको दिख रहा है। क्लियर भाई, सबसे ऊपर यू टर्न में ये रहा, मार्क कर दिया हमने।
हमको समझ में आ गया। नीचे की तरफ भाई यू टर्न आप देखोगे भाई कहाँ से लिया था भाई, मार्केट ऐसा आया था फिर ऊपर बढ़ा था, तो ये एरिया जरूरी है। तो अभी H D F C bank कहाँ से भाई, 1380 से लेके और 1475, ये एक जोन बन गया हमारे लिए भाई वन डे टाइम फ्रेम पे। अब ये कहाँ पे आता हुआ दिख रहा है आपको, अभी नज़दीकी किसके, सपोर्ट के। अब मान लो ये इस एरिया में आता है 1380 के पास में, कल कल यहाँ पे खुल जाता है ये ना, नेक्स्ट डे इस जगह आप जब भी देख रहे होंगे इसी तरीके से आपको करना है। यहाँ खुलता है और फिर भाई थोड़ा ऊपर जाता है, फिर थोड़ा नीचे आता है, पर भाई इतना नीचे नहीं आ पाता, और फिर ऊपर क्रॉस करता है। जैसे ऐसा आया, ऐसा ऊपर गया, ऐसा नीचे आया, और फिर ये ऊपर क्रॉस जब करेगा तो यहाँ पे हम क्या करेंगे भाई, यहाँ पे एंट्री बनाएंगे, और ये बेस्ट टाइम होगा किसमें एंट्री लेने के लिए, H D F C bank पे। पर चलो मान लो भाई एच डी एफ सी इस सपोर्ट को रेस्पेक्ट करता ही नहीं है, एच डी एफ सी आता है भाई सीधा, यहाँ सपोर्ट जोन है, यहाँ से सीधा ब्रेक करता है इसको, ऐसा बनाता है, फिर ऊपर जाता है और फिर नीचे आ जाता है, इसको ब्रेक कर देता है, ऐसा आता है थोड़ा ऊपर जाता है, फिर इसको नीचे ब्रेक कर देता है सपोर्ट के नीचे, ठीक है। यहाँ पे आप भाई सेल साइड में एंट्री लेने के लिए भी ये सबसे बेहतरीन जगह होगी जहाँ से आप अब भी शॉर्ट कर सकते हो, क्योंकि भाई जो रिकवरी आई फिर रिकवरी सस्टेन नहीं हुई, ठीक है। शॉर्टिंग आपने की तो भाई नेक्स्ट टारगेट फिर आपको और बड़े आ सकते हैं। थोड़ा सा अगर डे टाइम फ्रेम पे देखेंगे कि भाई पहले कहाँ था भाई ऐसा, अगर यहाँ पे देखोगे तो नेक्स्ट टारगेट आपको दिखाई दे रहा है भाई 1335 वगैरह के हो सकते हैं। अगर यहाँ से नीचे इस कैंडल के नीचे अगर आप यू टर्न देखने जाओगे ना, जो लास्ट कैंडल थी, तो वहाँ पे आपको नजर आएगा कि भाई यू टर्न बनता है यहाँ पे, तो 1335 के करीब, तो इस लेवल तक फिर नेक्स्ट टारगेट हो जाएगा H D F C bank का 1380 के बाद में, ठीक है। तो इस तरीके से आप सपोर्ट और रेजिस्टेंस बनाओगे, जैसे एच डी एफ सी में बनाए हमने ये। अभी आ जाते हैं भाई और भी कुछ भी ले लो भाई, कौन सा बैंक लेंगे बताओ, आ, हम ले लेते हैं चलो बैंक निफ्टी। बैंक निफ्टी काफ़ी लोग ट्रेड करते होंगे, डे टाइम फ्रेम पे आ गए हम, तो यहाँ पे क्या नज़र आ रहा है, ये कैंडल, ठीक है, यू टर्न ढूंढेंगे जहां से मार्केट रिवर्स हुआ, कहां से हुआ भाई, यहां से, चलो चलो भाई ये ये एरिया इंपॉर्टेंट दिख रहा है भाई, है ना, यहाँ से यू टर्न लिया है लास्ट टाइम, है ना, ऊपर जा रहा था मार्केट और फिर वहां से सीधा फॉल हो गया वापस। तो ये क्या इंपॉर्टेंट जगह है, छियालीस छः सौ, forty six thousand six hundred, mark कर लो लेवल। अभी अगर वीडियो देख रहे हो लेटेस्ट के अंदर तो आपके काम का हो सकता है। नीचे चलो भाई, इसके नीचे यू टर्न कहाँ दिख रहा है भाई, इससे पहले यू टर्न नहीं दिख रहा, तो ये लो भाई मार्क कर लिया हमने लेवल। अब अगर अपन जोन मार्क करना चाहते हैं भाई पूरा जोन, तो ये लो भाई विक को इंक्लूड कर लेते हैं।
तो ये एक जोन हो गया भाई। सपोर्ट जोन कहाँ पे दिखाई दे रहा है, 44,450 पे। और भाई ऊपर रेजिस्टेंस जोन कहाँ दिखाई दे रहा है, 46,565 से लेके 46,900 के बीच में यहाँ पे। तो अब अभी क्या हमारा प्लान होना चाहिए, बैंक निफ्टी मान लो यहाँ पे अच्छी रिकवरी दिखाया है, मैं आपको पता भी होगा मैंने एक लेवल एनालिसिस किया था कि ये सारे लेवल अगर ब्रेक होंगे ना तो फिर ये नेक्स्ट लेवल यहाँ तक, क्योंकि भाई सपोर्ट यहीं दिख रहा है तो सपोर्ट तक आ सकता है। अभी एक रिकवरी दिखा है, कल को मान लो मार्केट खुलता है भाई यहाँ पे जाता है इस जोन में, तो यहाँ पे फिर देखना पड़ेगा भाई क्या प्राइस एक्शन बनाता है। ऐसा प्राइस एक्शन बनाता है और क्रॉस कर जाता है इसको, ऐसा करके ऐसा प्राइस एक्शन बना के यहाँ क्रॉस कर जाता है, तो भाई यहाँ एंट्री लेंगे इस एसएल के साथ में, फिर ऊपर की तरफ बड़ा टारगेट रखेंगे भाई, नेक्स्ट टारगेट जो होगा भाई लाइफ हाई की तरफ, क्योंकि जितना एसएल होता है ना इसके अंदर हमेशा ध्यान रखना उसका डबल टारगेट रखते हैं जब बाय सेल करते हैं। मैं आगे जाके बताऊंगा भी कि एग्जैक्ट बाय सेल कैसे करना है, क्या सपोर्ट पे आपका भाई प्लानिंग रहनी चाहिए, ठीक है। तो जैसे बैंक निफ्टी के लिए हो गया वन डे में, पंद्रह मिनट में देख लेते हैं भाई, क्योंकि intraday में हम काम करते हैं ज़्यादातर, तो भाई पंद्रह मिनट पे आप प्रेफर करोगे। तो जैसे बैंक निफ्टी अगर ट्रेड करो ना तो डे टाइम फ्रेम पे भी आप इंपॉर्टेंट लेवल लगाया करो और पंद्रह मिनट पे भी इंपॉर्टेंट लेवल लगा लिया करो। जैसे पंद्रह मिनट पे आ जाते हैं, अभी क्या लेवल इंपॉर्टेंट दिख रहे हैं, ये कैंडल लास्ट की कैंडल थी, क्लोज हुई थी, इसके पहले यू टर्न कहाँ दिखाई दे रहा है आपको भाई, ये एरिया आपको क्लियर दिखाई दे रहा है जहाँ से यू टर्न लिया था मार्केट ने। नीचे कहाँ आपको यू टर्न लेता हुआ दिख रहा है भाई, ये ये एरिया दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये दो एरिया है जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। डे टाइम फ्रेम पे लगा लो, पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पे लगा लो, दो लेवल लगा लो, बहुत होते हैं भाई एक दिन काम करने के लिए intraday में। अब आपका प्लान क्या रहना चाहिए, बस सिंपल है कि ये जोन में आए कुछ प्राइस एक्शन दिखाए तो मैं खरीदूंगा, ये जोन में आए कुछ भाई सेलिंग प्राइस एक्शन दिखाए तो मैं भाई बेचूंगा, ठीक है। यहाँ से गया इस जगह गया भाई आरएसआई डाइवर्जेंस दिखाने लग गया। आपको आरएसआई डाइवर्जेंस का नहीं पता, आगे जाके मैं सीरीज में वो भी बताने वाला हूँ। अभी सिर्फ ये मान लो कि भाई अगर यहाँ गया आरएसआई डाइवर्जेंस दिखाया, कुछ सेलिंग साइड का दिखाया, मान लो यहाँ गया, यहाँ पे बढ़िया ग्रीन कैंडल बनाते हुए चला गया बैंक निफ्टी, बढ़िया बढ़िया, और यहाँ ग्रीन कैंडल बना रहा है और फिर एक बेरिश इंगल्फिंग कैंडल बना लेता है बड़ी, तो आप क्लियर आपको समझ में आ गया कि भाई यहाँ पे भी सेलिंग का इंडिकेशन आ चुका है। आप यहाँ से क्लियर सेल करोगे भाई, यहाँ इस सपोर्ट के ऊपर ऐसा लगा के, और डबल का एम करोगे ना भाई, जितना ये रहेगा तो भाई सीधा सीधा यहाँ तक आप आ जाओगे। बस पर ऐसा सीधा मत करो कि भाई बेरिश एंगल्फिंग देख के कर लो, ब्रेकआउट देखो बेरिश एंगल्फिंग का। मैं जनरली प्रेफर करता हूँ भाई कि कोई क्लोजिंग हो मेन लेवल के नीचे और एक प्राइस एक्शन बन रहा हो तभी ट्रेड करता हूँ। बहुत सारे लोगों का ऐसा होता है कि भाई किधर भी गया यहाँ लेवल के पास आता है ना भाई, यहाँ खरीद लो, तुरंत खरीद लेंगे, थोड़ा सा ऊपर जाएगा भाई यहाँ पे पाँच रुपये भी नहीं देगा और फिर यहाँ आके दस रुपये का आ जाएगा। तो ऐसा मत करो भाई, हमेशा प्राइस एक्शन देखने की कोशिश करो। अभी जैसे आप यहाँ पे देखोगे, मैं जैसे ये लेवल बता रहा था कि यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट लेवल बना था एक, और इस जगह पे ऑलमोस्ट एक इम्पोर्टेंट लेवल बना था, अब यहाँ से भाई कोई सा प्राइस एक्शन देखो, थोड़ा सा ऊपर गया, नीचे गया। अब ये हाई भाई इक्वल हाई है ना, थोड़ा सा ऊपर गया और फिर देखो किस तरीके से इसको ब्रेक किया है, ठीक है। तो ऑलमोस्ट इक्वल हाई बनाया भाई, कोई प्राइस एक्शन बना नहीं पाया भाई, है ना। एम पैटर्न बनाता यहाँ पे प्रॉपर, तो भाई हम समझते कि यहाँ पे क्लोजिंग दे रहा, ऊपर जा रहा तो ऊपर, तो लोग क्या यहीं पे भाग के बाय कर लेते हैं, उस वजह से लॉस करवा लेते हैं। हालांकि ऐसे भी स्ट्रेटेजीज है जो मैं आपको बताता हूँ, जैसे मैंने आपको समझाई हुई है फाइव ई एम ए फिफ्टीन ई एम ए, तो उसमें सिर्फ आप ऑप्शन चेन का यूज़ कर लो भाई, और भाई सिंपल फाइव और फिफ्टीन ई एम ए यूज़ कर लो, आपका काम हो जाएगा। पर अगर आप वही सेम चीज़ यहाँ पे इन इस सपोर्ट रेजिस्टेंस के साथ भी यूज़ करोगे फाइव फिफ्टीन ई एम ए, बहुत बढ़िया वर्क करेगा। अगर आपको ऑप्शन चेन नहीं भी समझ में आ रही है, नहीं काम में लेना चाह रहे हो, तो आपको हमेशा देखना है भाई प्राइस एक्शन, तभी एंट्री बनानी है। तो अभी आपको एक चीज़ इस वीडियो में समझ में आ गई होगी, ये एक तरीका है भाई सिर्फ, है ना, और भी मेरे पास तरीके हैं जिससे आप समझ सकते हो कि यू टर्न ढूंढना है, डे टाइम फ्रेम पे यू टर्न देख लेना है, पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पे यू टर्न देख लेना है, बस ये दो यू टर्न मार्क कर लो, वही लेवल पे काम कर लो, काफ़ी है। कैसे मैं पूरा ही अच्छे से समझा देता हूँ। चलो निफ्टी ले ली भाई, अब ले लेते हैं फिर निफ्टी, फिर निफ्टी भी ट्रेड करते होंगे बहुत सारे लोग, ये लो फिर निफ्टी है। पहले तो आ जाते हैं भाई डे टाइम फ्रेम पे, वन डे टाइम फ्रेम पे आ जाते हैं, वन डे टाइम फ्रेम पे आ गए, ठीक है। यहाँ पे ये कैंडल है, अब इसके नीचे यू टर्न दिख रहा है, कहाँ पे भाई ये दिख रहा है, ये लेवल आपने मार्क कर लिया। यहाँ पे भाई जोन बनाने की कोई जगह नहीं है, नीचे विक है ही नहीं। ऊपर की तरफ गए तो यू टर्न कहाँ दिख रहा है भाई आपको, ये एरिया में यू टर्न दिख रहा है, आपने ये यू टर्न मार्क कर लिया, ठीक है, मार्क कर लिया। तो ये हो गया डे टाइम फ्रेम पे लेवल। अब दूसरा कर लेते हैं भाई पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, यहाँ पे लगा लिया आपने, चलो पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे देख लेते हैं, थोड़ा जूम इन कर देता हूँ। अब आपको क्या दिख रहा है यहाँ पे पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे इस कैंडल के ऊपर रिवर्सल कहाँ दिख रहा है भाई, क्या इस लेवल से पहले कहीं कोई रिवर्सल दिख रहा है? तो आपने लगा लिया कौन सा लेवल भाई, ये लेवल, इसमें आपने भाई मार्क कर लिया ये। नीचे की तरफ कहाँ दिख रहा है भाई, इससे जस्ट पहले ये रहा भाई। आपको intraday में भी काम करना है ना भाई, ऐसा भाई नहीं तो डे टाइम फ्रेम में बहुत दूर पड़ जाएगा, तो बहुत कम ट्रेड मिलेंगे लोगों को, तो ट्रेड भी तो लेना होता भाई बहुत ज़्यादा। तो अब आपको क्या चीज़ें नज़र आ गई भाई, यहाँ पे ये दो चार लेवल आ गए, एक लेवल तो ये जोन आ गया, एक जोन ये आ गया सेलिंग जोन भाई, यहाँ पर रेजिस्टेंस ले सकता है। ऊपर वाला जोन थोड़ा बड़ा है पर भाई कुछ नहीं कर सकते, डे टाइम फ्रेम में वो जोन है तो उस जोन के अंदर प्राइस एक्शन आपको देखना ही पड़ेगा, क्योंकि सपोर्ट और रेजिस्टेंस को मार्केट हमेशा रेस्पेक्ट करता ही करता है। आपको लगता है कि भाई हमेशा सीधा तोड़ के निकल जाएगा, नहीं, सीधा अगर जा रहा है नहीं रेस्पेक्ट कर रहा है तो वहां इग्नोर कर दो ट्रेड करना।
अब कल के दिन में क्या प्लान आपका रह सकता है? अगर मार्केट आता है भाई यहाँ पे, जैसे आपने मार्क कर लिए, पंद्रह मिनट पे कर लिया, वन डे पे कर लिया, इस एरिया के अंदर आता है, यहाँ पे मार्केट आया, थोड़ा सा भाई इसको रेस्पेक्ट किया, फिर अगर इसको ब्रेक कर जा रहा है, ऐसा किया, थोड़ा ऊपर गया और ब्रेक कर जा रहा है, यहाँ से आप सेल कर सकते हो, इस स्विंग हाई का एसएल ले सकते हो और वन रेस टू टू, तो आपको यहाँ पे जैसे शॉर्ट करोगे, मान लो ऐसा प्राइस एक्शन बनाया, तो आप एम रख सकते हो कितना भाई, पचास पॉइंट का एसएल है तो भाई हंड्रेड पॉइंट कम से कम ये एम आपको करके चलना चाहिए। और अगर ये एम के बाद में भी कंटिन्यू हो रहा है तो भाई नेक्स्ट टारगेट आपका क्या हो सकता है भाई, जो मेजर लेवल है वो ये है, तो यहाँ तक, ठीक है। तो इस तरीके से आपको प्लानिंग करनी है। अब मार्केट मान लो ऐसा नहीं करता है, मार्केट क्या करता है भाई, यहाँ आता है इस एरिया के अंदर और वो करता है भाई ऐसा पैटर्न बनाता है, फिर थोड़ा सा ऐसा जाता है, फिर ऐसा हाई। देखो तो क्या दिख रहा है यहाँ आपको कि जो लो बनाया है ना यहाँ पे आके सपोर्ट पे, उसको वापस तोड़ नहीं पाया, पर हाई जो बनाया उसके बाद में उसको तोड़ रहा है, तो फिर वापस आप यहाँ एंट्री लोगे ऊपर की तरफ, इसको एसएल रखोगे, सिमिलर सिनेरियो आप रखोगे क्या भाई यहाँ पे भाई बाइंग साइड में ये लो, एसएल कहाँ है भाई आपका सपोर्ट के नीचे है, तो भाई ऑलमोस्ट वन रेस टू टू के लिए आपको हमेशा वन रेस टू टू का रिस्क रिवॉर्ड कम से कम लेना है सपोर्ट रेजिस्टेंस पे, अगर आप प्राइस एक्शन को देख के ट्रेड कर रहे हो तो, और वो ऑलमोस्ट आपका हमेशा आएगा। अब बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि सर इसमें एसएल हिट नहीं होंगे, एसएल हमेशा हिट होते हैं। Trading is all about भाई प्रोबेबिलिटी, तो प्रोबेबिलिटी हमेशा रहती है कि भाई आप गलत हो सकते हो, तो पर आप अगर सिक्योरिटी से भाई बिल्कुल सोच समझ के अगर भाई अपनी कैपिटल को यूज करोगे, छोटे एसएल, अब मान लो हो सकता है कि यहाँ पे मेरे को मान लो सौ पॉइंट का एसएल दिखता, तो मैं वो एंट्री लो ही मत चाहे, अगर आपको बड़ा एसएल दिख रहा है एंट्री मत लो, पर जो एंट्री लो फिर उसमें फिर कोशिश करो कि वन रेस टू टू का रिस्क टू रिवॉर्ड आपको कम से कम भाई एम करना है। One raise to one option buyer as a option buyer लोगे तो भाई प्रॉफिटेबल नहीं बन पाओगे, क्योंकि आपको कभी ना कभी भाई गलती करोगे और ड्रॉ डाउन हो जाएगा एक बार में कैपिटल। तो ये सारी चीज़ें ध्यान रखनी है। तो ये मैंने एक तरीका बताया आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस बनाने का, कैसे प्राइस एक्शन को देखते हुए भाई यू टर्न को देखते हुए सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस। अभी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको और कुछ तरीके बताने वाला हूं जिससे आप सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बना सकते हो, एक इंडिकेटर बताने वाला हूं और इसके अलावा एक स्ट्रेटेजी बताने वाला हूं। उसके अलावा फिर तीसरे वीडियो में ऑप्शन चेन से एक बार मैं अच्छे से समझा दूंगा सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस कैसे ड्रॉ करते हैं। तो ये तीन मेथड और सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बनाने के, वो भी मैं इस सीरीज में बताने वाला हूँ। उसके बाद में मैं बताने वाला हूँ कि आपको वहाँ पे एंट्री कैसे प्लान करनी है। तो इस सीरीज का ये पहला वीडियो था जिसमें सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ड्रॉ करना सीखा हमने एक तरीके से। आगे जाके मैं और तरीके बताने वाला हूं, तो आपको कंटिन्यू देखना है। वीडियो का लाइक एम हम रखेंगे भाई कम से कम हज़ार लाइक्स का भाई, और भाई कमेंट टाइम रखेंगे भाई 500 कमेंट्स का। तो भाई आप लोगों को भाई इतना अच्छे से मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो इतना तो आपसे एक्सपेक्ट करके चल सकता हूँ कि भाई आप ये मेरे लिए करके दे सकते हो। तो जो भी बंदा है भाई लाइक जरूर करके जाना है, कमेंट जरूर करके जाना है। और अगर भाई मैं पर्सनल क्या क्या स्ट्रेटजीज यूज़ करता हूँ वो सीखना चाहते हो तो भाई आप जा सकते हो हमारी वेबसाइट पे, नाम नीचे लिखा होगा डिस्क्रिप्शन में, Trading with karol पे, और प्लान कर सकते हो कोर्सेज वगैरह। बाकी मिलता है भाई, है ना, मैं live trade भी करता हूँ तो सुबह 9 बजे live trade में या फिर नेक्स्ट लेक्चर के अंदर जो आपको पसंद आए। चलो तब तक के लिए बाय।